कल जो देश की स्थिति है और चुनाव बहुत नज़दीक है, अभी आप समझ लीजिए कि मार्च फर्स्ट वीक या जब भी इलेक्शन कमीशन डेट अनाउंस करेगा इलेक्शन का और मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागू हो जाएगा, तो इस बीच में आप समझ लीजिए लगभग एक आध महीना तरह तरह की चीज़ होती रहेगी। तो एक महीना जो अभी देश का माहौल बना है, जिस तरह से कटुता और तनाव का माहौल बना है, उस माहौल में अभी कुछ भी हो सकता है, लेकिन वही लगभग एक महीने तक की बात है।
लेकिन मुख्यमंत्री होने के नाते आपको लगता है कि इस तरह से आप भी मुख्यमंत्री हैं राज्य के, आपको लग रहा है कि इस तरह से Mamata Banerjee का करना ठीक है?
अब ये तो ये तो देखिए, एक तो ये सब चीज़ें तो जो कुछ भी करते हैं उन्हीं को एक्सप्लेन करना है। हमारी आदत नहीं है कमेंट करने की। सब लोग अपने अपने ढंग से काम करते हैं, हम लोग अपने ढंग से काम करते हैं, चाहे वो संवैधानिक व्यवस्था हो, कानूनी व्यवस्था हो और जो अच्छी परंपरा वाली व्यवस्था हो, उसको अपना कर हम लोग चलते हैं। लेकिन कौन क्या करता है उस पर हम कमेंट नहीं देते, इसलिए कि सबका अपना अपना काम करने का तौर तरीका है, वही एक्सप्लेन करेंगे। एक्सप्लेन करेगी CBI, एक्सप्लेन करेगी वहाँ की गवर्नमेंट। इसमें हम लोगों को बीच में कुछ भी कहने की आवश्यकता नहीं। अपने आप समय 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 पता चलेगा।
लेकिन जिस जिस घोटाले की जांच का आदेश सुप्रीम कोर्ट ने दिया है, जिस
हम्म? पता ही करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ये तो करने करने वाले को एक्सप्लेन करना, हम तो करते ही नहीं है। लेकिन हमने तो कहा कि भाई इन चीज़ों पर हम कोई प्रतिक्रिया नहीं देते, कौन कौन क्या करते हैं उस पर हम कोई रिएक्शन नहीं देते।
आज ही उनकी कैब।
और आपको हम बता रहे हैं, उस पर लगता है कि ठीक से ध्यान दीजिए, अभी एक महीना तक इस देश में कुछ भी हो सकता है।
आरजेडी नेता Manoj Jha हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं। सर, बीजेपी का यह कहना है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो शारदा घोटाले की जांच के आदेश दिए थे उसके आधार पर काम किया जा रहा है, तो Mamata Banerjee आखिर क्यों रोक रही हैं और सत्याग्रह इस तरीके का गलत तरीके से अपना रही हैं?
चूंकि सत्य के पक्ष में है और सुप्रीम कोर्ट के पास कैसे चीजें पहुंचाई गई हम नहीं जानते हैं क्या? आलोक वर्मा का हलफनामा आपने नहीं देखा है क्या? उस हलफनामे में पीएमओ के एक अधिकारी की बात हो रही थी, एक कैबिनेट मिनिस्टर की और बिहार के एक तत्कालीन नेता की बात। उसके बाद कोई विश्वसनीयता नहीं बची। मैं तो चाहता हूं कि आप पत्रकार बंधु भी डरें, क्योंकि इस मुल्क में जिस निजाम को लाने की कोशिश हो रही है उसमें ना आपका कैमरा बचेगा ना आपकी माइक बचेगी। सिर्फ तीन लोग तय करेंगे कि कौन बचेंगे, कौन सी संस्थाएं बचेंगी। हमें नहीं डरना है, आपको भी डरना चाहिए।
किसी को डरने की बात नहीं है, क्योंकि CBI का ये कहना है कि जो भी उनके साथ पास प्रूफ हैं, साक्ष्य हैं, उसके आधार पर CBI बढ़ रही है और वो सारा चीज़ सुप्रीम कोर्ट में भी ये सब बता चुके हैं।
क्या इस बात को आप झुठला सकते हैं? आपसे मैं सवाल पूछता हूं, आलोक वर्मा के हलफनामे के बाद नींद क्यों उड़ गई इनकी? वो कौन पीएमओ का अधिकारी है, नाम जाहिर हो। वो कौन लोग हैं जो तय कर रहे हैं कि संस्थाएं किस प्रकार काम करेंगी? CBI की क्रेडिबिलिटी के बारे में कुछ नहीं बचा, अब रॉकेट साइंस नहीं चाहिए। CBI भाजपा हेडक्वार्टर के इशारे से चल रही है और हम कहते हैं इन्हें भी डरना चाहिए, तीन महीने बाद ये सत्ता में नहीं होंगे, लेकिन अगर CBI का ये चरित्र इन्होंने बना दिया ना, कल में इनमें से कौन जेल जाएगा नोबडी नोज।
ये तो चोरी और सीनाजोरी है। एक संवैधानिक पद पर बैठा मुख्यमंत्री अगर कानून को न माने और भ्रष्टाचारी का आरोप जिस पर हो, वो पुलिस कमिश्नर के ऊपर और सुप्रीम कोर्ट के निर्देशन पर जांच हो, तो इसको क्या कहा जाएगा? चोरी और सीनाजोरी। विपक्ष आज विपक्षी एकता के लिए संवैधानिक व्यवस्था को तोड़ रही है, क्योंकि मोदी जी ने तो आदेश नहीं दिया। अब मोदी जी नहीं झेले हैं क्या? मोदी जी CBI उस समय तो कोई नहीं कांग्रेस के लोग बोले, कांग्रेस की ही सरकार थी। मोदी जी ने CBI का सामना किया। सच से ममता डर क्यों रही हैं या नौटंकी कर रही हैं? तो दोनों में एक संवैधानिक व्यवस्था टूटने का डर आ रहा है, ये एनार्किज्म हो रहा है। ये Mamata Banerjee, केजरीवाल, ये लोग संवैधानिक पद पर बैठ करके अराजकता फैला रहे हैं।
ज़्यादातर सारे अपोजिशन के लोग एक साथ नजर आ रहे हैं Mamata Banerjee के, और राहुल गांधी का पूरा फासिज्म है ये।
पूछिए ना राहुल गांधी से कि मोदी जी के, के साथ CBI भेजे थे तो मोदी जी तो नहीं कहा, बीजेपी ने नहीं कहा, अब क्यों हो रहा है? ये खुल्लम खुल्ला मोदी जी के बहाने CBI और कोर्ट पर चोट है।